तो यह आपका अधिकार है, यह आपका राइट है आप उनसे पूछिए किस मामले में आप मुझे पुलिस टेशन बुला रहे हैं या फिर आप उनसे बोलिए अगर आप जाना भी चाते हो तो आप उनको टाइम दीजिये कि मैं शाम को आउंगा या कल आउंगा या परसों आउंगा क्या आपकी जाईज वो मजबूरी है आप उसके बारे में उसको बताईए पर आपका ये पूछना कि किस मैटर में बुला रहे हो ये आपका अधिकार है कई बार आपकी स्टेटमेंट लेनी है जैसे नोटिस होते हैं नोटिस के अगर हम बात करें जैसे आपने पूछा कि मेरा मैटर क्या है आप पुलिस वाला आपको नहीं बता रहा है कि आपका matter क्या है तो आप ये भी बोल सकते हैं कि आप मुझे notice भेज़ दीजे notice पर मैं आ जाओगा मिलने के लिए दोस्तो आम बर्रा की जिंदगी में अकसर ऐसा देखा जाता है कि पुलिस अगर आपके घर आ जाए या फिर पुलिस आपको बुलाए फोन करके पुलिस टेशन में तो आपको वहाँ जाना होता है पर उनका कॉल अगर आपके पास आ जाये तो ऐसे ही सिक्टिविट्टी कई की गुल हो जाती है जिने कानून के बारे में नहीं पता ऐसे कई सारे आपके अधिकार हैं जिन अधिकारों को देखते हुए पुलिस वाला भी आपको ऐसे ही कॉल नहीं कर सकता ऐसे ही कोई पुलिस वाला आपको घर नहीं पहुच सकता ऐसे ही पुलिस वाला आपको रोक न कई बार इस तरह घटना आपके सामने आती है अगर पुलिस वाला आपको बुलाई तो क्या-क्य स्टेप इमीजेटली आपको फालो करने चाहिए उन सबके बारे में आज में बताऊंगा अगर आप या पांच स्टेप फालो करते हैं तो पुलिस भी जान जायेगी कि आपको आपके अधिकारों के बारे में पता है और आपके साथ कोई भी घटना घटित नहीं होगी ज़्यादा कुछ जानने के लिए अपने पाँच अधिकारों को दोस्तों बने रही है अमारे इस वीडियो के साथ नमस्कार दोस्तों फिर एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर इसका नाम है Fight4True, मेरा नाम है विरिंदेवर्ट दोस्तों जब भी कभी पुलिस वाला कोई आपको कॉल करता है और कॉल करके सिधा बोलता है कि आप पुलिस स्टेशन आजाओ, इस पुलिस स्टेशन में आओ, आपके अगेस कोई मामला दर्जी। तो ये आपका अधिकार है, ये आपका राइट है, आप उनसे पूछिए क पर आपका ये पूछना कि किस मैटर में बुला रहे हो, ये आपका अधिकार है, अब दोस्तों यहाँ पर भी चीज़े अलग अलग हो जाती है, अगर माल लीजिए फोन आया आपके पास, किसी भी कॉंस्टेबल का, हैट कॉंस्टेबल का, तो इन लोगों को इतना ज़्या किस मैटर में आपका का नामाई है, आपको बुलायार जारह है, अगर आपको पहले से पता है, तो मेरा ये मानना है, कि आपको किसी की कानुनिस ख Award ले लेनी चाहिए, वरना आपको अर्येस्ट भी क्या जा सकता है, पर मैटर को पूछने कą आपका अधिकार है, पहले आप म दोस्तों आप अगर कोई भी नए वकील साहाब है कोई भी लॉय स्टूडेंट है या फिर अभी कानून की जानकारी अभी आप ले रहे हैं या आपके साथ कोई ऐसा मामला अगर हुआ है कभी भी तो आपके लिए बहुत कीमती ये वीडियो है वीडियो को आप पूरा देखे अब हम बात करते हैं स्टैप नंबर दो साफधानी दूसरी जिसमें कि आपको पुलिस वालों से डरने की जरुवत नहीं है आप अगर पुलिस वालों से डर जाते हैं आपके पास कॉल आया और वो बोलते है पुलिस टेशन आईये और आप डर गए तो ऐसे में आप कोई भ गलत स्टैप ले सकते हो अपना फोन बंद कर लोगे कहीं भाग जाओगे हाला कि था कुछ नहीं मैटर कुछ नहीं है आपके जाते ही सौल्व हो जाएगा पर आपने ऐसा करके पुलिस वालों को आप पर शक करने की वज़ा दे दी तो ऐसे में पुलिस आपको अरेस्ट करेग लेकर आपको छोड़ा जा सकता है डरना नहीं है अगर आप डरोगे तो प्रॉबलम और ज़्यादा दोस्तो बढ़ जाएगी अब बात करते हम तीसरे पॉइंट की दोस्तो होता क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि पुलिस नहीं आपको बुलाया है तो आपको अरेस्ट ही कर कई बार आपकी स्टेट्मेंट लेनी है जैसे नोटिस होते हैं नोटिस के अगर हम बात करें जैसे आपने पूछा कि मेरा मैटर क्या है अब पुलिस वाला आपको नहीं बता रहा है कि आपका मैटर क्या है तो आप ये भी बोल सकते हैं कि आप मुझे नोटिस भेज दीजे है 91 का अब जैसे 160 का नोटिस है तो उसमें नॉर्मली आपकी स्टेट्मेंट के लिए आपको बुलाया जा रहा है आप डर जाते हैं फोन बंद कर देते हैं यहां से आपकी समस्याएं और ज्यादा बढ़ जाती है 41 का एक नोटिस आपके पास आया है तो यह थोड़ा सा चिंता जनक हो सकता है क्योंकि ऐसे में पुलिस आपको अरेस्ट भी कर सकती है तो ऐसे मामलों में आपको और भी प्रिकोशन्स लेनी चाहिए वो मैं आपको आगा-गा भी बताऊंगा 41 का नोटिस आया थोड़ा सा घबराने के जरुवत हो सकती है और अगर आपके पास नोटिस आता है 91 का तो ऐसे में कोई भी डॉक्यूमेंट्स परडूस करने के लिए कोई चीज परडूस करने के लिए बोला जा सकता है तो डरना नहीं है घबराना नहीं है घबराओगे डरोगे तो प्रॉबलम और ज़्यादा आपके लिए बढ़ जाएगी दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो अभी इस वीडियो को लाइक करें ताकि इसी तरह की लाइक से हमें मोटिवेशन मिल सके औ आप तक पोचाने के लिए और आप अगर पहली बार आए हैं हमारी इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं हमारी इस वीडियो को हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें साथ में लगा बेल एकन जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की लीगल एविरनेस की वीडियो आप तक सबसे पहले अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं चौती साफधानी के तरफ कि अगर पुलिस वाला आपको पुलिस टेशन बुलाए तो क्या साफधानी आपको लेनी है और ये साफधानी आपको लेनी ही चाहिए दोस्तों होता क्या है कि पुलिस वाले ने आपको कॉल किया प पहले आप मत जाए पुलिस टेशन, तो भेजिये पुलिस टेशन किसे भी आपके जानकार को, सगे संबंधी को, या बहतर होगा किसी वकील सहाब को आप हायर करें, उन वकील सहाब को आप भेजिये पुलिस टेशन, पहले उनके साथ बेशकाब ना जाएं पुलिस टेशन जाकर वकील साहब सारी डेटेल्स वासे निकाल लेंगे क्या कंप्लेंड है, क्या मामला है और अगर आप अरेस्ट होने वाले हो तो ऐसे में आपको बचाया जा सकता है पांचवे पॉइंट में आपको बताऊंगा आप कैसे बचेंगे बचाया जा सकता है या फिर ये भी हो सकता है कि सिर्फ पूर्ष्टाच करके आपको छोड़ दिया जाएगा तो ऐसे में वकील साहब आपको साथ लेकर जाएंगे वहाँ आपके investigation जोईन करवाएंगे या जो भी कोई notice आपके पास आया है उसके compliance करवाएंगे मतलब कि जो भी कोई requirement है पुलिस को उसको पूरा करवाएंगे और आपको वहाँ से वापस लेकर आ जाएंगे ऐसे में आपको कोई भी वकील साहब को अपने साथ लेकर जाना चाहिए अकेले नहीं जाना चाहिए problem हो सकती है अब हम बात करते हैं पाँचवी साफधानी के तरफ पाँचवी point क्या कहता है अगर पुलिस आपको बुलाए पुलिस station में और मामला है serious तो ऐसे में आप लगाईए anticipatory bail anticipatory bail लगाईए तो पुलिस जो आपको arrest करना चाहती है यहाँ पर वो bound हो जाती है court में वो आएंगे पूरे matter को बताएंगे matter क्या है और वहाँ पर आपको वकील साहब आपकी bail करवा सकते हैं बेल आपकी हो जाएगी तो कम से कम आप arrest नहीं होंगे कई बार आपकी गलत है यह भी दोस्तो आप लोग arrest हो जाते हो और अगर मामला कुछ भी नहीं है तो आपको सीधा 482 में question लगानी चाहिए question लगाई है F.I.R. के लिए मामला कुछ है ही नहीं बिना बात में पुलिस मुझे बुला रही है तो मामला वहाँ पर भी आपका खतम हो सकता है तो यह मैंने आपको जो 5 points बताए है कि पुलिस अगर आपको बुलाए पुलिस टेशन में क्या साफधानिया आप बरतेंगे आपको समझ आया होगा अच्छा लगा हूँ आज का वीडियो हमारी वीडियो को जादा जादा अपने दोस्तों परीजन परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अपने आपको कानूनी जानका बना सकें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की लिगल अवरनेस की वीडियो आप तक पोस्ते के सबसे पहले बहुत बहुत शुक्राइदों जिन्नेवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए